वेलकम स्टूडेंट्स आपका जो पेपर है हिंदी भाषा और संप्रेषण बीए ऑनर्स इंग्लिश में बीए ऑनर्स पॉल साइंस में बीकॉम ऑनर्स में और इग्नू के B S D A E one eight two नाम का जो पेपर है, इन सभी का टॉपिक है हिंदी भाषा और संप्रेषण। इसमें कौन कौन से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, उन पर ये वीडियो है। आप लोग एक बार इन सारे के सारे प्रश्नों की एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे लिखने की तो आपके पेपर में बहुत अच्छा स्कोर आप ला सकते हैं। तो केवल ये थोड़े से क्वेश्चन हैं जिनको आप अगर लिखने की प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपके इस पेपर में बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। इसमें पहला प्रश्न बनता है, संप्रेषण से आप क्या समझते हैं? विभिन्न प्रकार के संप्रेषण तथा संप्रेषण के विभिन्न रूपों की चर्चा कीजिए। बेटा, ये वीडियो पहला वाला जो हमारा वीडियो है संप्रेषण वाले पार्ट का, जिसमें ऊपर पिंक कलर का हमारा सर्कल आ रहा है, सेमी सर्कल आ रहा है, उसमें ये सारा का सारा बताया हुआ है। जो भी संप्रेषण वाले तीन वीडियो में आपका, उसमें आपका सारा का सारा सिलेबस कंप्लीट किया गया है। आप उन तीन वीडियोस को अगर देख लेंगे तो आपके सारे के सारे प्रश्न हल हो जाएँगे और आपके पेपर को भी पूरी तरह से कंप्लीट ये कर देंगे। तो पहला प्रश्न इसमें से ये बनता है, इसके बारे में आप लिख करके देख लीजिए। दूसरा प्रश्न बनता है, संप्रेषण की अवधारणा, महत्व तथा उसकी प्रक्रिया को विस्तार से लिखो। तो बेटे, पहले जो हमने शुरुआत की है पहले वीडियो की, उसमें सबसे पहले यही टॉपिक है हमने, हमारा संप्रेषण की अवधारणा, महत्व तथा उसकी प्रक्रिया। इसको आप अच्छी तरह से देख लीजिए और एक बार लिखने की प्रैक्टिस बेटे जरूर कर लीजिए। तीसरा बनता है इसमें, भ्रामक तथा प्रभावी संप्रेषण में अंतर स्पष्ट कीजिए और प्रभावी संप्रेषण के लिए आवश्यक परिस्थितियों की चर्चा कीजिए। ये भी हमारे दूसरे वीडियो में से निकल के आ जाएगा आपके पास इसका आंसर, पूरा का पूरा आपको एज इट इज इसका आंसर उसमें मिल जाएगा। और प्रश्न इसमें से बनता है, संप्रेषण की प्रक्रिया में सक्रिय तत्वों की विवेचना कीजिए। जो भी सक्रिय तत्व होते हैं संप्रेषण में, ये भी हमारे दूसरे वीडियो में आपको मिल जाएंगे। संप्रेषण के महत्व पर प्रकाश डालिए, संप्रेषण के बुनियादी तत्वों की विवेचना कीजिए। ये आपको पहला वीडियो जो है उसी में आपको संप्रेषण का महत्व मिल जाएगा, उसी में बुनियादी तत्व आपको उसके मिल जाएंगे और उनको आपने आंसर में लिखना होगा। और है संप्रेषण के विभिन्न मॉडलों का परिचय दीजिए। हमारे पहले वीडियो में ही है संप्रेषण के विभिन्न मॉडल जो कि आपके जो है कोर्स में शामिल किए गए हैं, उनको आप एक बार देख सकते हैं। उसमें थोड़ी सी ड्राइंग्स वगैरह भी हैं, उनको भी आप थोड़ा सा एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। इसके बाद है अभाषिक संप्रेषण से आप क्या समझते हैं, अवाचिक संप्रेषण के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। ये हमारे दूसरे वीडियो में आपको मिल जाएगा, वहां से आप कर सकते हैं। अगला प्रश्न बनता है इसमें से संप्रेषण के विभिन्न प्रकारों का परिचय दीजिए तथा संप्रेषण के सम्मुख आने वाली चुनौतियों का वर्णन कीजिए। इस तरह का क्वेश्चन आपका आता है तो ये आपका दूसरे वाले में आपको मिल जाएगा, दूसरा वीडियो जो है उसमें ये दिया हुआ है अच्छी तरह से। मौखिक संप्रेषण तथा लिखित संप्रेषण की सकारात्मक तथा नकारात्मक तुलना कीजिए, ये आपको तीसरे वीडियो में मिल जाएगा, वहां से आप आराम से कर सकते हैं।
भ्रामक संप्रेषण तथा प्रभावी संप्रेषण में अंतर स्पष्ट कीजिए। संप्रेषण में आने वाली बाधाओं के बारे में बताइए। ये आपका प्रश्न है, ये भी आपका जो है दूसरे या तीसरे वीडियो में आपको आराम से दोनों में मिल जाएगा ये। संप्रेषण के माध्यमों के प्रकार तथा उदाहरणों के बारे में विस्तार से लिखो। ये आपका तीसरा वीडियो जो है ये बिल्कुल डिटेल में इसी पर है, वहाँ से आपको इसका पूरा का पूरा आंसर मिल जाएगा। हो सकता है बेटे कि भाषा आपके प्रश्न की बदल दी जाए, लेकिन इनके अलावा आपके पूरे के पूरे सिलेबस में से कोई भी प्रश्न नहीं बन रहा है। तो अगर वो तीनों वीडियो आप लोग देख लेंगे और ये सारे के सारे प्रश्नों को लिखने की आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो यकीन मानिए कि आप बहुत अच्छा स्कोर इस पेपर में कर पाएंगे। इसके बाद में आपके लिए ई और साथ में जो आपका हिंदी का ईवीएस का जो पेपर है उसको लेकर के आऊँगी। साथ में आपका जो एक पेपर है हिंदी सिनेमा का इतिहास, उसका भी वीडियो फिलहाल मैं उसकी पीडीएफ तैयार कर रही हूँ, उसका भी मैं बहुत जल्दी लेकर के आऊँगी। मेरी कोशिश रहेगी कि आपको आपका ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी मटेरियल मेरे ही चैनल पर मिले, तो आप इसको एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको बार बार यहाँ वहाँ ढूंढना ना पड़े। थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा, थैंक्स फॉर लिसनिंग. यहाँ पर आपने देखा डीयू का, DU SOL का सिलेबस है, ncweb का है, ये IGNOU का है, और जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनमें जो हिंदी आती है उनको मैं यहाँ पर अपनी चैनल पर कवर करती हूँ। तो आप इसको सब सारे को कवर कर सकते हैं, आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं।